अच्छा यहां पर कुवां भी है यह देखिए यह कुवां है मैं नीचे जाके दिखा देता हूं हलो दोस्तो दोस्तो आज मैं जारू अपने धन्नों को लेकर एक रूम देखने के लिए भाड़े पर अपना वसाई आपको रोड भी चलते चलते दिखा देंगे कैसा क्या है दोस्तो अभी हम निकले हैं मीरा रोड से वसाई जा रहे हैं यह देखिए यह मेट्रो का काम भी चालू है अपना जो यह मीरा भाइंदर जो रोड है उसी पर जा रहा हूं अभी काशी मीरा की तरफ वह देखिए मेट्रो का काम चालू है यह देखिए यह कबुतर है यहां पर एक आदमी कबुतर का जो दाना है वह भी बेचता है अभी वह आदमी नहीं है शाम के टाइम में सुगों से बेचता है अब यह देखिए काशी मीरा के तरफ आ गये हैं वह आगे हाइवे हैं यह देखिए सिव्याजी का पुतला और यह काशी मीरा के ब्रीज के नीचे से जा रहा हूं अभी दोस्तों आज का जो वीडियो है यह बहुत ही मज़ेदार होने वाला है आज का वीडियो उन लोगों के लिए और भी मज़ेदार होने वाला है जो लोग बस में या ट्रेन में बैठके जो खिरकी से देखता है साइड का लोग बहुत मतलम लोग को अच्छा लगता हूं लोग के लिए आज बहुत अच्छा होने वाला है वीडियो क्योंकि यह मैं रोड पूरा दिखाने वाला हूं यह हम जा रहें अभी वेस्टर्न एक्सप्रेस हाइवे मतलब मंबाई और गुजरात का जो हाइवे है गुजरात टू मंबाई मंबाई तो गुजरात जो हाइवे है वह हाइवे पर जा रहे हैं यह देखिए वासाई की तरफ जा रहे हम मतलब वासाई जा रहे है यह गुजरात की तरफ जा रहे है यह दोनों साइड में बहुत ही मतलब जहार हो गए रहा है पहार भी है यह देखिए टर्निंग पॉइंट है कितना बहुत ही ज्यादा टर्निंग पॉइंट है यह देखिए गारी कितनी स्पीर में भाग रही है अपने गाड़ी भी बहुत इस्पेड में जा रही है आप लोग भी ख्याल रखिएगा जब गाड़ी चलाना है हाईवे पर तो नजर अग्दम टिका के रखना है दोनों साइड और मतलब सामने क्योंकि यह जो गाड़ी है ना जिस तरफ जगह मिले गए उसी तरफ साइड लेकर आगे बढ़ने हो लिए यह देखिए नाइगाओं जो एक नदी है उसके उपर का यह ब्रीज है उसके उपर से जा रहा हूँ अभी यह अच्छे से बना रहा है अभी एक बड़े ब्रीज बन जागता और भी फास्ट जाने हो रहा है सब लग यह देखिए बना रहे हो आला जो प्रीज है उपर एक दम हाईट भी बना दिया बहुत ही है हुआ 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 है कि वह देखिए पहाड भी है साइड में मदब पहाड़ी अलाका भी है यह हुआ हुआ है कि एक्षुली मुंबई जो है वह पहाड से पूरा घेरा हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है यह दिके किदा से साइड मिलता है न तो निकल जाता है लोग अ है इसलिए है एक्दम चोकान न रहना पड़ेगा गारी चाहलाते टाइम है कर दो कि तो इस में अपनी गारी भी है तो रोट अच्छा लगरे लुक है इदर का साइड का जो इताखा है थो फुरा सा जंगल टाइप थोड़ा सा पहारी अलाका जैसे हैं, बोदी किसब ट्रैंस्पोर्ट का गारी भी जाती है यहां से, मतलब मुंबाई से थोड़ा सा मुंबाई में जितना भीर भार इलाका है, उससे थोड़ा सा यह मतलब खाली इलाका है रोट के साइड में कोई-कोई वो बेच रहे हैं, अपना निम्बू पानी हो गएरा, यह अभी तो ठनली का महसम है, गर्मी का महसम में बहुत ज्यादा मतलब देचते हैं, यह सब बहुत ही लोग, यह दीकि एक प्लाइवर के उपर से जा रहा हूँ, यह सब बस हो गएरा, यह सब तूरिस्ट बस है, गुजरात हो गएरा समझाते हैं, मंबाई से गुजरात, गुजरात से मंबाई, यह देखिए, आज 26 जैनुआ लिहाई करते हैं, आज जंडा भी लगाया, यह बड़े-बड़े सब साइड में कुछ भी कमपैनी भी है, होटेल भी है, रिसॉट भी है, बड़े-बड़े धाबा भी है, वो देखिए, अबरवाल मुझे गारी चला के भी अच्छा लगा, एक दम सुकून से खाली, रोड भी खाली थी, यह देखिए उल्टे साइड में भी गारी लेकर आ रहे हैं, यह देखिए सब ट्रंकर है, अपर तक तेल का हो या कुछ भी हो जोगी है, गैस का हो जोगी है, यह ब्रीज के नीचे से जा रहा हूं, उपर से रेल लाइन है, यह वासा यसे एक लाइन आया है, यह उसा ही से कि थाने तक जा रहा है साइड है कि वो दिए को सब इंडर लेफ साइड में वह बड़ा सब इंडरस्टिल एज आए कि तेल का या जास का कोई तो टैंक कर रहे हैं कि यह जाएड में सब भाबा है बहुत चोटा मटा सा होटेल है कि पेट्रोल बांप है बाकि पान पुट्टी हो गया रहा यह तो मिली जाएगा साइड में और तायार हो गयरा पंचर हो गया तो भी मिल जाएगा वो देखिए कितने सब बीच बीच में है तायार बनाने वाला दुखान यह देखिए हमने फुरा सा गलत कि अगया कि मतलब मुझे ब्रीच के नीचे से नहीं जाना था उपर से जाना था इसके बाद बीच से नीचे लेना था तो मैंने पहले ही नीचे आ गया था प्रोट में बहुत कुछ बीच रहे थे को साइड में गारी साजाने वाला गारी में अचा फूल जैसा कप्रे गए था प्रोट की गाड़ी है यह देखिए यह जो कच्छा रोड है यह पत्थर से बना हुआ है बहुत ही उबर खबर इतना उचा नीचा है कि गाड़ी ले जाना मुश्किल है फिर भी लेके जा रहे है लोग भी लेके जाते हैं वो देखा आलू वाला सब्जी वाला वो भी धकेल के लेके जा रहे है दोनों मिलके और एक आटो भी आया सामने से इधर लगते खेती बाड़ी भी होते धान वन गोते बर्शाद में यह दिखिए आ गए हम मैं गाड़ी से उतरा उतर के जा रहे हैं रोड भी बना हुआ नहीं एतना यह दो कभी हम घर देखने के लिए जा रहे हैं वो सामने वाला घर शाटर वाला है वो खोल लाए न आला दिन चलो देखते हैं देखते ला बागी इसो भी उपना वाला से लाट शाटर लेत। डाट चलो खोला ह्याजरche नीं तो भी चलो ल्मना लेत। कर सकते। है। यह हैं वह है। जहां ही। जहां पळलते हम सभमा घने कबते हैं कि अ हुआ तो भूत रचकर मट काड़ है यह देखिए हम बहार आ गये हैं एक पिगने की स्पोर्ट जैसा है मतलब चारो साइड यह पाहाड जैसा है जार हो गयरा बहुत सारे सब लगा हुआ है थोड़ा सा जंगल टाइप थोड़ा सा नहीं ज्यादा ही जंगल टाइप है यह घास पुरा आग से जला दिया है जर्खेए है ज्यादा है जुआ है यह पर भाइब से दियां है जो तू जा कभी देखिए त्सक्राइप आट है कि अग्यां जेता है कि पीजिये है? कितना भारा बोलना? पुटीशो भारा के जाए शालेगे कि जेए वे टादीची रावारा के जाए? यहार टादीची मारा अमाटेव भूलेटर मोड़ो आने, वोट जीक है। तेची जाए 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 कि जेए यह क्या लगें मैं इस से पूछ रहा हूं अपने धन्व को इह लुघ ने बोला कि हम लोग पहले जहां पर थे वहां पर चल जाके आते हैं इसलाँ देखके आते हैं, उसका भी कुछ काम था, तो हम बोला चल फिर, घूम के भी आएंगे, फिर हमने निकल गया वहां से, वह देखो हाइवे हैं, यह देखो कच्चा रोड है, यह ब्रीज के नीचे, यह जगह का नाम है चिंचोटी, चिंचोटी, वो देखो जाते जाते साइड में तलाब भी है, तलाब औगहरे भी है, शरोर पुरा कच्च्च ही रहा है, कच्च्चा रहा है, वो देखो, इट की बढ़ती, यह सब इट बना की रखा है, यह आ गया यहां पर, अलाजिन पहले था, रोड सब कच्च्चा रह रह रहे है, खुबरखा ओर आलाजिया, कि अधर एक चोटा सा तलाव है कि अधर को बतक भी है अधर यह देखिए कितना बड़ा पहाड है पहाड के ओपर एक मंदीर भी है और सीडी भी है पहाड मतब वो मंदीर में चानने के लिए सीडी भी है अधर कुमा है कि यह देखिए एकदम नाजदिक में एक पहाड भी है और यहीं पर सब चोटा चोटा ऐसा रूम बना हुआ है मैं दिखा देता हूं आपको यह देखिए यह रूम बना हुआ है ऐसे रूम कोई खरीदना भी चाहता तो भी बेचने के लिए बना के रखा है यह देखो सीडी है यह पहाड पर चड़ने के लिए वहाँ पर मंदीर में चड़ने के लिए सीरी भी है यह देखो सीरी चड़ने के लिए है अच्छा यहां पर कुवाँ भी है यह देखिए यह कुवाँ है मैं नीचे जाकर दिखा देता हूं पानी एक दों उपर ही है पानी टाया एक दों वो पोड़ा अशे तो पानी खुब धाल का पानी खुब धाल का पानी कि यहां पर मैं कहा रहा हूं बंगाली में कि पानी बहुत ऊपर है और पानी बहुत साफ है कि एक रूम बेचने के लिए बना के रखा है ना बिक्क्री होले बिक्क्री करते हुए है जगरू कर दुब है यह दो को मेरा धन्नो इदर खड़ा है इसका नाम है अलादिन इसको बोल रहा है क्या है क्या चाहिए और यह मेरा धन्नो है इदर खड़ा है धन्नो यह देखो यह लोग भी यहां पर रहते हैं अब हम निकल पड़े घर जाने के लिए अभी अलादिन बोल यह तलाब में बहुत सारे मचली है इसका नाम होलादिन अभी यह दुड़ा क्या है कि अभी हम रिटान आरे वेस्टन हाइवे के उपर से ही कि सीधा कि शाम भी हो गई है कि लाइट भी चालू कर दिये सब लोग कि देखिए होटेल है रिसॉट है दोस्तों डेली ब्लोग देखने के लिए मेरे सैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिए ताके आगे आला वीडियो आपके पास पहुंच जाए और दोस्तों में श्यार कीजिए प्लीज